दोस्तों, जय श्री राधे। आप सभी मित्रों का हम अपने YouTube चैनल चौहान ज्योतिष में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुंडली के बारह भावों से क्या-क्या विचार किया जाता है और हमारे भचक्र में कितनी राशियां हैं और उनके राशियों के स्वामी ग्रह कौन-कौन से हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने के पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है या कुछ जानकारी आपको मिलती है तो कृपया हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। आपके एक लाइक से हमें वीडियो बनाने का एक बहुत बड़ा हौसला मिलता है। तो दोस्तों, आइए चलते हैं देर न करते हुए वीडियो की ओर। आइए दोस्तों, आप जानते हैं कुंडली के बारह भावों से क्या-क्या विचार किया जाता है। प्रथम भाव शरीर, रूप, ज्ञान, शरीर का रंग, बलाबल, सुख दुख, तेज, यश, विवेक शक्ति, प्रवास, मस्तिष्क, स्वभाव, प्रतिष्ठा, आयु, शरीर के चिन्ह, व्रण आदि, निद्रा आदि का विचार प्रथम भाव से किया जाता है। द्वितीय भाव धन, विवेक, दाहिना नेत्र, परिवार, कुटुंब सुख, स्वर विचार, वचन, वाणी, विद्या, भोजन, सौंदर्य, यात्रा, सोना चांदी, विपुल धन संपदा आदि का विचार द्वितीय भाव से किया जाता है। तृतीय भाव पराक्रम, नौकर सुख, भाई बहन, उपदेश, छोटी मोटी यात्रा, साहस, रहन सहन, माता पिता की मृत्यु का विचार, यश अपयश, खांसी, दमा, औषध ज्ञान, हस्ताक्षर, मित्रता, महत्वाकांक्षा, अभिरुचि आदि का विचार तृतीय भाव से किया जाता है। चतुर्थ भाव विद्या, विचार, माता का सुख दुख, पशुपालन, कृषि कर्म, जमीन जायदाद, नवनिर्माण, मनोवृत्ति, मानसिक सुख दुख, मकान सुख, उपभोग, रहन सहन, हृदय का साहस, जीवन की उन्नति, कार्य प्रसाधन क्षमता, पूर्व अर्जित विविध सुख, ऐश्वर्य, कीर्ति, वाहन, सवारी योग आदि का विचार चतुर्थ भाव से किया जाता है। पंचम भाव बुद्धि, संतान, विवेक, देवभक्ति, विद्या योग, तांत्रिक विद्या, शास्त्र निपुणता, सट्टा, लॉटरी, राजनीति, प्रतिभा, बोलने की कला, साहित्य योग, लेखन कुशलता, तंत्र मंत्र शक्ति, संतान सुख दुख, गर्भधारण शक्ति आदि का विचार पंचम भाव से किया जाता है। षष्ठ भाव, रोग, शत्रु, व्यसन, चोट, घाव, छुआछूत के रोग, मामा का पक्ष, चोरी, भय, हानि, अपने लोगों से विरोध, चाचा, मामा, जेल यातना, धोखा, मन संताप, कर्जा आदि का विचार छठे भाव से किया जाता है। सप्तम भाव, पत्नी का रूप, रंग, गुण, स्वभाव, स्त्री का सुख, लाभ, हानि, व्यापार, व्यवसाय, कामकला, व्याभिचार, विवाह, गुप्त रोग, विचार, मूत्राशय स्थान, अंडकोश, साझेदारी के काम, गुप्तांग, गुमा हुआ धन लाभ, मुकदमे, स्वतंत्र कार्य, अर्श रोग यानी बवासीर रोग आदि का विचार सप्तम भाव से किया जाता है। अष्टम भाव, आयु, मृत्यु, स्त्रियों का मांगल्य अर्थात सौभाग्य, मरे हुए व्यक्ति का धन यानी वसीयत या बीमा आदि से प्राप्त धन, रिश्वत, जमीन में गड़ा हुआ धन, लॉटरी आदि से आकस्मिक धन लाभ, जल यात्रा, ससुराल से लाभ, सर्प आदि दंश, आत्मघात, व्यसन, विदेश यात्रा, संकट, क्लेश, अपवाद, ऋण, शत्रु आदि का विचार अष्टम भाव से किया जाता है। नवम भाव, भाग्य, धर्म, भाई की स्त्री, तीर्थ यात्रा, पत्नी का भाई, जल यात्रा, विदेश, वायु यात्रा, पाप पुण्य आदि का ज्ञान, उदारता, दान, दैविक शक्ति, तंत्र मंत्र साधना, पर्यटन, पौत्र सुख, शील, संतोष, संपन्नता, विकास, अधिकार, मान, उच्च शिक्षा, गुरु तथा आचार का विचार नवम भाव से किया जाता है। दशम भाव, पिता का रूप, रंग, वृत्ति एवं पात्रता, गुण, स्वभाव, आयु, उत्कर्ष, मान सम्मान, उच्च पद, राजयोग, सत्ता, अधिकार, नौकरी, स्वतंत्र व्यापार, धंधा, पिता का सुख, कर्म सिद्धि, मान हानि, जनजीवनीय स्तर, अनुशासन, पद लाभ, राज्य मान्यता, परीक्षा में उत्तीर्ण, वैभव, उपजीविका, प्रवास आदि का विचार दशम भाव से किया जाता है। एकादश भाव, लाभ, संपूर्ण धनागमन, लॉटरी लाभ, मित्र सुख, भाई, दामाद, समाज में श्रेष्ठता, वाहन, सवारी का लाभ, सुख, प्रॉपर्टी, योग, मंगल कार्य, मशीनरी कार्य, मेल मिलाप, क्रिया कुशलता, आकस्मिक लाभ, आभूषण योग, पुत्र वधु, आय, लाभ आदि का विचार एकादश भाव से किया जाता है। द्वादश भाव।
बायां नेत्र, व्यय, गुप्त शत्रु, खुफिया पुलिस, चुगलखोर, दरिद्रता, शयन सुख, दूर यात्रा का विचार, व्यसन, दुराचरण, कारावास, दंड, ऋण, अपघात, कलह, अच्छा बुरा व्यय का विचार, मुकदमा, धनहानि, अपयश आदि का विचार द्वादश भाव से किया जाता है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं राशियों के बारे में। पहले राशियाँ नहीं थीं, केवल नक्षत्र थे। नक्षत्र की जगह अब राशियों का प्रयोग किया जाता है। एक राशि में सवा दो नक्षत्र होते हैं, एक नक्षत्र में चार चरण होते हैं, नौ चरण मिलाकर एक राशि बनती है। जैसे अश्विनी के चार चरण, भरणी के चार चरण और कृतिका का पहला एक चरण, कुल नौ चरण बराबर सवा दो नक्षत्र, ये मिलाकर एक राशि मेष बनती है। ये राशियाँ क्रम से रहती हैं, इनकी क्रम कभी नहीं टूटती। जैसे मेष के बाद वृष, वृष के बाद मिथुन आदि। बारह राशियों की सीरीज रहती है। कुंडली के पहले भाव में लग्न की राशि लिखी जाती है, इसके बाद क्रम से आगे की राशियाँ आगे के भाव में लिखी जाती हैं। बारह राशियाँ इस प्रकार हैं। पहली राशि मेष, दूसरी वृष, तीसरी मिथुन, चौथी कर्क, पांचवी सिंह, छठवीं कन्या, सातवीं तुला, आठवीं वृश्चिक, नवीं है धनु, दसवीं है मकर, ग्यारहवीं है कुंभ, बारहवीं है मीन। ये बारह राशियाँ क्रम से रहती हैं, इनका क्रम कभी नहीं टूटता। दोस्तों, मुख्य रूप से सात ग्रह होते हैं: सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि। दो ग्रह राहु और केतु को भी शामिल किया गया है, लेकिन ये छाया ग्रह हैं, इनका कोई स्वतंत्र प्रभाव या राशि नहीं होती। वह जिस ग्रह के साथ जिस ग्रह की राशि में रहते हैं वैसा ही ये प्रभाव दिखाते हैं। बाकी ग्रहों में पांच ग्रहों को दो दो राशियां मिली हैं, दो ग्रह सूर्य और चंद्र को सिर्फ एक एक राशि मिली है। जैसे मेष और वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल ग्रह हैं, वृष और तुला राशि के स्वामी शुक्र ग्रह हैं, मिथुन और कन्या राशि के स्वामी बुध ग्रह हैं, कर्क राशि के स्वामी चंद्रदेव हैं, सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव हैं, धनु और मीन राशि के स्वामी बृहस्पति देव हैं, मकर और कुंभ राशि के स्वामी शनि देव हैं। कुंडली में एक चीज़ और देखना जरूरी होता है, ग्रहों की आपस में मित्रता और शत्रुता। इनमें से जो नैसर्गिक मित्रता शत्रुता है, हम आपको उसी के बारे में बताएंगे। जैसे सूर्य ग्रह के मित्र चंद्र, मंगल और बृहस्पति हैं, बुध इनके समग्रह हैं, बाकी शुक्र और शनि ग्रह इनके शत्रु हैं।
चंद्र ग्रह के सूर्य और बुध मित्र हैं, इनका शत्रु कोई नहीं है, बाकी के ग्रह इनके सम ग्रह हैं, न शत्रु न मित्र। मंगल ग्रह के सूर्य, चंद्र और बृहस्पति मित्र हैं, बुध इनके शत्रु हैं, बाकी शुक्र और शनि इनके सम ग्रह हैं। बुध ग्रह के सूर्य और शुक्र मित्र हैं, चंद्र इनके शत्रु हैं, बाकी मंगल, बृहस्पति और शनि ग्रह इनके सम ग्रह हैं, न मित्र हैं न शत्रु हैं। बृहस्पति ग्रह के सूर्य, चंद्र और मंगल मित्र हैं, बुध और शुक्र इनके शत्रु हैं, बाकी शनि इनके सम ग्रह हैं। शुक्र ग्रह के बुध और शनि मित्र हैं, सूर्य और चंद्र इनके शत्रु हैं, बाकी मंगल और बृहस्पति इनके सम ग्रह हैं। शनि ग्रह के बुध और शुक्र मित्र हैं, बृहस्पति इनके सम ग्रह हैं, बाकी के ग्रह सूर्य और चंद्र, मंगल इनके शत्रु ग्रह हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे।